हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो देखिए, मेरा मेन फैब्रिक है और ये अस्तर का कपड़ा है। अस्तर के कपड़े को हम इस तरीके से यहाँ पर फोल्ड करके रख लेंगे। एक लाइन ड्रॉ करके नीचे से कपड़े को सीधा कर लेंगे। अब हम यहाँ पर टोटल लंबाई लेंगे। तो जितनी भी लंबाई आपको अपने ब्लाउज़ की तैयार रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके लीजिएगा। मैंने यहाँ पर टोटल लेंथ ली है साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। और ये डिज़ाइन मैं बना रही हूँ बोट नेक के अकॉर्डिंग। तो बोट नेक के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर शोल्डर एंड आर्म होल का मेजरमेंट लेना है। थर्टी एट साइज़ का, अड़तीस साइज़ का बैक पार्ट का कटिंग मैं यहाँ पर कर रही हूँ। तो इसमें मैंने शोल्डर और आर्म होल लिए हैं साढ़े सात इंच, सेवन पॉइंट फाइव इंच यहाँ पर मैंने मार्किंग किया है शोल्डर एंड आर्म होल के लिए बोट नेक के अकॉर्डिंग। और यहाँ पर देखिए चेस्ट का चौथा भाग ले लेंगे नौ इंच, अड़तीस साइज़ का, थर्टी एट का फोर्थ पार्ट होगा नौ, यहाँ पर साढ़े नौ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है मैंने मार्जिन। मार्जिन आप दो इंच भी ले सकते हैं। कमर बत्तीस इंच है, उसका चौथा भाग यहाँ पर होगा आठ इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है मैंने कमर की प्लेट्स के लिए। आधा इंच यहाँ पर हम शोल्डर को डाउन कर लेंगे और वन इंच पर आर्म होल की गोलाई देंगे। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग बोट नेक का मेजरमेंट लीजिएगा। तो यहाँ पर आर्म होल की गोलाई मैंने कर ली है। इसके बाद हमने इसकी कटिंग कर देनी है इस तरीके से। बैक पार्ट को मैंने कट कर लिया है। इसके बाद हम इसे मेन कपड़े पर रखकर कट कर लेंगे। मेन कपड़े पर भी मैंने इसकी कटिंग कर ली है। गले का मेजरमेंट लेंगे। अगर आप गले की विड्थ कम रखना चाहें तो चार इंच ले सकते हैं और अगर आप बोट नेक में ब्रॉड गला पसंद करते हैं तो साढ़े चार इंच लीजिएगा। मैं यहाँ पर फोर पॉइंट फाइव इंच ले रही हूँ नेक विड्थ। और गले की लंबाई जो है टोटल लेंथ वो आप अपने अकॉर्डिंग अपनी पसंद से ले सकते हैं। मैं यहाँ पर हैवी साइज़ का ब्लाउज़ बना रही हूँ तो मैंने साढ़े ग्यारह इंच ली है नेक की लेंथ। नीचे से नेक विड्थ रखी है पाँच इंच, तो मैंने इसे थोड़ा ब्रॉड करके लिया है। आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से ले सकते हैं नेक को पीछे की तरफ से। ऊपर से नेक की लेंथ रख रही हूँ मैं यहाँ पर तीन इंच, थ्री इंच पर मैंने लेंथ लिया है बोट नेक का शेप देने के लिए। देखिए इस तरीके से। और नीचे की तरफ हमें वाटर ड्रॉप स्टाइल में नेक को बनाना है, तो हल्के हल्के हाथों से हम गले का शेप यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से गले का शेप मैंने यहाँ पर बना लिया है। अगर एक बार में शेप प्रॉपर नहीं आता है तो दोबारा से आप शेप कर सकते हैं, पर जो शेप है वो अच्छे से आना चाहिए यहाँ पर। ये देखिए इस तरीके से। इसके बाद हमने नेक को करना है कट, तो इस तरीके से आप नेक को कट कर लें।
नेक की कटिंग देखिए मैंने यहाँ पर कर ली है। इसके बाद मैं ले रही हूँ पेपर पेस्टिंग। अगर आपके पास नहीं होता है तो सिंपल आप इसे सिलाई लगाकर पलट लीजिएगा। और पेपर पेस्टिंग लगा रहे हैं तो नीचे पेपर पेस्टिंग को इस तरीके से रख लेना है और एज it is marking कर देनी है गले की। इसके बाद बाहर से एक इंच एक्स्ट्रा लेते हुए इसकी कटिंग कर लेंगे पेपर पेस्टिंग पर। नेक कट करने के बाद हमें लेना है अस्तर वाला एक्स्ट्रा कपड़ा, उसके ऊपर रखते हुए हमें इसे अटैच कर लेना है। अब हम मेन कपड़ा और अस्तर के कपड़े को इस तरीके से रख लेंगे। अच्छे से हमें यहाँ पर पिन लगा लेनी है दोनों तरफ, ताकि स्टिचिंग करते समय कपड़ा हमारा हिले ना और अच्छे से हम स्टिचिंग करें। तो सबसे पहले आपको नेक के ऊपर सिलाई लगा लेनी है इस तरीके से। गले पर हमने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे कंप्लीट कर लेना है। नेक पे सिलाई लगाने के बाद अब मैं बाहर की तरफ से सिलाई लगाऊंगी। बाहर की तरफ सिलाई लगाते समय हमें अच्छे से हाथों से फिनिशिंग कर देनी है इस तरीके से। और कोई भी एक्स्ट्रा कपड़ा बाहर की तरफ निकल रहा है तो आप उसे कट कर लें। सबसे पहले हम नेक की कटिंग करेंगे इस तरीके से। उसके बाद इसे अस्तर के बराबर से कट कर लेंगे अच्छे से। गले की तरफ से हमने इस तरीके से यहाँ पर कट करना है। ऊपर जो पॉइंट होता है हमारा नेक का, जहाँ पर मैंने बोट नेक का शेप दिया था, वहाँ पर पॉइंट को मैंने कट नहीं किया है। इसे आपको इस तरीके से एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकालना है। अब हमने मेन कपड़ा और यहाँ पर देखिए अस्तर का कपड़ा और पेपर पेस्टिंग को सिलाई लगाकर अटैच कर देना है। अगर आप चाहें तो इसे प्रेस के साथ आप कपड़े के ऊपर पेस्ट कर सकते हैं और नहीं तो मेरी तरह सिलाई लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे कंप्लीट कर दिया है। अब हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करना है। साइड से थोड़ा फैब्रिक रहने देंगे इसे फोल्ड करने के लिए और बाकी सारा कपड़ा हम एक्स्ट्रा कट करके निकाल देंगे। छोटे छोटे कट लगा देने हैं अच्छे से हमें इस तरीके से। अब हमने इसे कर लेना है फोल्ड। तो इस तरीके से पूरे ही नेक को हमने फोल्ड कर लेना है।
तो देखिए नेक को मैंने यहाँ पर फोल्ड कर लिया है। अब हम अपने ब्लाउज़ के साथ इसे अटैच करेंगे। तो आपको पेपर पेस्टिंग वाले भाग को इस तरीके से रखना है और ब्लाउज़ के कपड़े को बैक पार्ट को इस पर इस तरीके से रख लेना है। अच्छे से हमने यहाँ पर इसे सेट करते हुए दोनों तरफ से ये बराबर आना चाहिए और अच्छे से बराबर करते हुए हमें इसे पिन के साथ अटैच कर देना है। ध्यान रखिएगा आप ध्यान नीचे से दोनों तरफ से पेपर पेस्टिंग बराबर आना चाहिए। इसके बाद हमें एक पैर का मार्जिन कवर करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगानी है। तो बिल्कुल फिनिशिंग के साथ और जो इसका कॉर्नर है बोट नेक का वो अच्छे से बनाते हुए हमें सिलाई लगाकर इसे कंप्लीट कर देना है। ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद हम एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करेंगे। तो एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए बाकी सारे फैब्रिक को अच्छे से फिनिशिंग के साथ कट कर देंगे। इसके बाद हमने पूरे ही नेक के ऊपर छोटे छोटे कट लगाने हैं। ध्यान रखिएगा सिलाई ना कटे, सिलाई के पास तक कट लगाएंगे। पूरे ही नेक पर ये कट लगाने से गला जो है वो अच्छे से और फिनिशिंग के साथ पलट जाता है। इसके बाद हमने इसे पलट करके सीधा करना है और कोई भी नोक वाली चीज़ से आप इसे हल्का हल्का प्रेस करेंगे तो कॉर्नर अच्छे से निकल जाएंगे। कैंची की नोक से या पेन से या पेचकस से आप इसका कॉर्नर अच्छे से निकाल लें। कॉर्नर के पास से कपड़ा एक्स्ट्रा जो है उसे कटिंग करने के बाद इसे पलट के सीधा करेंगे। कॉर्नर निकालने के बाद मैं गले को अच्छे से हाथों से फिनिशिंग यहाँ पर दे दूंगी। अगर आप चाहें तो प्रेस लगा सकते हैं और नहीं तो आप इस तरीके से मेरी तरह हाथों से इस पर फिनिशिंग कर लें। तो देखिए गला हमारा फिनिशिंग यहाँ पर फिनिशिंग के साथ बन के रेडी हो गया है। इसके बाद अब हम इस पर सिलाई लगाएंगे। तो सिलाई मैं अस्तर वाले भाग से लगा रही हूँ। अस्तर वाला भाग जो है वो ब्लाउज़ की सीधी तरफ ना दिखे, इसे इस तरफ फोल्ड करते हुए हमने सिलाई लगाते हुए इसे कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से सिलाई मैंने यहाँ पर लगा ली है।
इसके बाद अब हम इस नेक को डिज़ाइन करेंगे। तो डिज़ाइन करने के लिए हमें यहाँ पर फैब्रिक पीस लेने होंगे, जो आप कॉन्ट्रास्ट फैब्रिक के भी ले सकते हैं। अगर आपके पास मेन कपड़ा नहीं होता है तो अलग कलर में भी आप ये कपड़े के पीसेस ले सकते हैं। इनकी लंबाई, चौड़ाई, लेंथ और विड्थ रखी है मैंने थ्री इंच, तीन इंच ली है और ट्रायंगल्स फोल्ड करते हुए आपको इन्हें रेडी कर लेने हैं। सारे ही पीसेस हम इसी तरीके से तैयार करेंगे और ज़्यादा क्वांटिटी में करेंगे क्योंकि इसे हमें पूरे नेक पे लगाने हैं। तो इस तरीके से मैंने इन्हें रेडी कर लिया है। अब हमें यहाँ पर मोती चाहिए, तो मोती आप छोटा या बड़ा अपनी पसंद से ले सकते हैं। मैं, मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ के मोती यूज़ करे हैं और दो पैटर्न को लेते हुए आपको इन्हें साथ में स्टिच करना है सुई धागे से। सेंटर में एक मोती लगाना है, तो मोती को आप इस तरीके से अच्छे से सिलाई लगाकर इसे सुई धागे से पक्का कर लें। ये देखिए, अच्छे से हमें यहाँ पर नॉट लगाकर इसे पक्का कर देना है। बाकी सारे पैटर्न भी आप इसी तरीके से रेडी कर लें। बाकी सारे पैटर्न भी मैंने तैयार कर लिए हैं और इन्हें हमें इस तरीके से फोल्ड करते हुए ब्लाउज़ के साथ स्टिच करना है। ये देखिए इस तरीके से। तो सिंपल है ये डिज़ाइन बनाना। आप इसे फोल्ड करते जाएं और पूरे ही नेक पे इसी तरीके से लगाते जाएं। तो बिल्कुल पास पास में मैं यहाँ पर इन्हें लगा रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से। तो चलिए मैं पूरा इसे कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने इसे पूरा कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद सेंटर में कट लगाएंगे और प्लेट्स डालेंगे यहाँ पर। तो चार इंच की लेंथ में हमें प्लेट्स लगानी है। सेम इसी तरीके से मैं दूसरी तरफ से भी प्लेट्स लगा लूँगी। इसके बाद लगानी है हमें नीचे की तरफ कमर पट्टी। तो नीचे से आधा इंच का मार्जिन कवर करते हुए हमें कमर पट्टी को अटैच कर लेना है इस तरीके से। एक सिलाई हमने पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेनी है। अब हमने कमर पट्टी को कर लेना है अंदर की तरफ फोल्ड इस तरीके से, और ऊपर की तरफ आप बटन अटैच कर सकते हैं या लूप अटैच कर सकते हैं। मैं यहाँ पर डोरी लगा रही हूँ और नेक को मैंने सिंपल रखा है। अगर आप चाहें तो इस पर गोल्डन कलर का लेस का यूज़ भी कर सकते हैं। तो ये नेक डिज़ाइन बनके हमारा कंप्लीट हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का मेरा ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।